इसके दसवीं और बारहवीं के स्टूडेंट हैं। देखो, अगर आप ई सर्विस का यूज़ करके कोई सर्टिफिकेट मंगाना चाहते हो, जैसे कि अगर आप मार्कशीट मंगाना चाह रहे हो तो उसके लिए आपको कितना फ़ीस पे करना पड़ेगा और कितने दिनों में मार्कशीट आपके घर तक आ जाएगी। और ठीक इसी तरीके से अगर आप passing certificate के लिए अप्लाई कर रहे हो तो कितना फ़ीस लगेगा आपको और passing certificate आपके घर तक कब तक पहुंचेगा। इसी तरीके से अगर आप Provisional Certificate के लिए अप्लाई कर रहे हो तो उसके लिए आपको कितना फ़ीस देना होगा और Provisional Certificate आपके घर तक कब तक आएगा। तो ये तो कुछ मेजर इशू है। इसके साथ साथ हम जो मार्कशीट करेक्शन करवाते हो आप, जैसे कि अगर आप अपने मार्कशीट में नेम करेक्शन करवा रहे हो या फिर आप अपने फादर नेम करेक्शन करवा रहे हो या फिर आप अपने मदर नेम करेक्शन करवा रहे हो या फिर आप अपना डीओबी चेंज करवा रहे हो, करेक्शन करवा रहे हो या जेंडर चेंज करवा रहे हो, तो इन सब का चार्ज जो है कितना लगेगा ये भी हम इस वीडियो में देख लेंगे। और करेक्ट होके कब तक मतलब अप्रूवल मिल जाएगा आपको और मार्कशीट में कब तक करेक्शन सही हो जाएगा आपका जो भी चेंज करवाए हो, तो ये सब बातें हम इस वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि अगर आप ई सर्विस के थ्रू, nios के ई सर्विस के थ्रू अगर आप मार्कशीट के लिए अप्लाई करते हो तो फ़ीस जो है वो तीन सौ बासठ रुपये है, ठीक है। ये तीन सौ बासठ रुपये जो मैं आपको बता रहा हूँ, अब मैं ये फ़ीस आपको इसलिए ऐसा बता रहा हूँ क्योंकि जब मैंने पेमेंट किया था वो इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू किया था। हालांकि होता साढ़े तीन सौ रुपये फ़ीस है, लेकिन जब मैंने इंटरनेट के इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू पेमेंट किया था तो लगभग तीन सौ बासठ रुपये आ रहा था। तो आप इस बात का ध्यान रखना कि अगर आप मार्कशीट के लिए अप्लाई कर रहे हो nios के दसवीं और बारहवीं का, तो उस केस में आपको तीन सौ बासठ रुपये पे करना पड़ेगा, ठीक है। एक आध रुपये आगे पीछे हो सकता है, ठीक है। और ये मार्कशीट आपके कितने दिनों में आ जाएगा आपके पास तक, तो देखो अगर आप दिल्ली के अंदर रहते हो और दिल्ली से अप्लाई किए हो मार्कशीट के लिए तो आपके मार्कशीट जो है आपके घर पर सात से चौदह दिन के अंदर आ जाएगा। लेकिन वही अगर आप किसी अदर स्टेट्स में रहते हो और वहाँ से अपने मार्कशीट मंगाया है तो उसमें लग जाएगा ज़्यादा समय। ज़्यादा समय से मतलब है कि एक महीना लग जाएगा या डेढ़ महीना भी लग जाएगा। अब मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ आपको क्योंकि आप सब जानते हैं कि nios का जो हेडक्वार्टर है वो दिल्ली में है, तो ऑब्वियसली सी बात है कि जो दिल्ली में रहते होंगे उनको जो भी ऑर्डर करेंगे वो जल्दी मिल जाएगा। और अगर आप किसी अदर स्टेट में रहते हो तो वही आपको ज़्यादा समय लगेगा आप तक पहुंचने में। तो कहने का मतलब यह है कि आपके लोकेशन पर डिपेंड करता है कि आपका लोकेशन किस स्टेट में है। अब जो आपकी मार्कशीट जितनी भी प्रिंट होती है वो सारा nios हेडक्वार्टर से प्रिंट होता है, उसके बाद डिस्पैच होती है।
ठीक है? तो इस बात का आप ध्यान रखना। और ठीक इसी तरीके से अब मैं ये जो है, ये डिस्पैचिंग डेट जो बता रहा हूँ मैं आपको कि आपके घर तक कब तक आ जाएगा, ये सब सर्टिफिकेट में सेम रहता है। Provisional Certificate में भी सेम रहता है और passing certificate में भी सेम होता है। तो Provisional Certificate के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हो तो उस केस में आपको एक सौ बासठ रुपये पे करना पड़ेगा, ठीक है। ये इंटरनेट बैंकिंग से किया हुआ पेमेंट है, वो मैं आपको बता रहा हूँ। और इसी तरीके से अगर आप Provisional Certificate और passing certificate का सेम ही है, एक सौ बासठ रुपये, तो तीनों सर्टिफिकेट का हो गया। और सर्टिफिकेट आपके घर तक कब तक आएगा ये मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। लोकेशन अगर आपका आपका दिल्ली का है तो जल्दी आ जाएगा, सात से चौदह दिन में आ जाएगी। अदर स्टेट में रहते हो तो एक महीना, डेढ़ महीना, दो महीना भी लग सकता है, क्योंकि बहुत बच्चों के लगे हैं, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि अगर आपने मार्कशीट में कोई करेक्शन या अपडेट करवाया है तो वो उसका फ़ीस कितना लगेगा और करेक्ट होने में कितना समय लग जाएगा। तो देखो, मार्कशीट का जो है ना करेक्शन का, करेक्शन जब आप अप्लाई करते हो करेक्शन के लिए तो उसका फ़ीस जाता है एक सौ बासठ रुपये। ये इंटरनेट बैंकिंग से किया हुआ पेमेंट है। सबका मैं स्क्रीनशॉट डाल रहा हूँ ताकि आपको संतुष्टि मिल जाए, ठीक है। तो एक सौ बासठ रुपये लगते हैं, हर कैटेगरी में यही है, थोड़ा बहुत चेंजेस हो सकता है, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। तो एक सौ बासठ रुपये सारे ही मतलब कि अपडेट के लिए चार्ज किए जाते हैं या चेंज के लिए, करेक्शन के लिए चार्ज किए जाते हैं। अब ये करेक्ट कब तक हो जाता है तो मैं देखो इसका मतलब पूरा वो नहीं है कि आप इसी दिन मतलब करेक्ट हो जाएगा आपका। इसका ये है कि अगर आपने डॉक्यूमेंट बिल्कुल सही से अपलोड किए हैं तो ये मान के चलो कि आपका एक हफ़्ते से दो हफ़्ते में या तीन हफ़्ते में, फाइनल तीन हफ़्ते में आपका जो भी है वो अप्रूवल मिल जाएगा और करेक्शन के लिए जो भी आप अप्लाई किए हो वो करेक्ट हो जाएगा। लेकिन अगर आपने मान लो कि डॉक्यूमेंट ही गलत अपलोड कर दिया है या सही डॉक्यूमेंट आपने अपलोड भी किया है तो सही से दिख नहीं रहा है, जो भी चेकर है ऑनलाइन जो चेक करता है आपके डॉक्यूमेंट को सही से नहीं दिख रहा है, तो या फिर आपने उस पर मार्कशीट पर या जो भी आपने डॉक्यूमेंट सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट लगाया है उस पर आपने अपना साइन नहीं किया है, वेरीफाई नहीं किया है आपने, तो हो सकता है कि इसमें आपको टाइम लग जाए या रिजेक्ट भी हो जाए। काफ़ी बच्चों के होता है कि इसमें दो दो महीना तक लग जाता है, ठीक है, ढाई महीना तीन महीने तक लग जाता है करेक्शन होने में। अगर आपने सही से डॉक्यूमेंट को अपलोड नहीं किया है, सही से स्कैन करके उस पर साइन करके अपना आपने नहीं अपलोड किया है तो अगर आपने डॉक्यूमेंट सही से किया होगा तो लास्ट इक्कीस दिन में आपका करेक्शन मेड हो जाएगा, अप्रूवल मिल जाएगा और आपकी मार्कशीट में या जहाँ भी करेक्ट होना होगा वो हो जाएगा।
तो ये कुछ मेजर इशू थी जिस पर मैंने आपको बताया है कुछ। और इसके अलावा अगर आपको लगता है कि किसी और टॉपिक पर इस वीडियो में बात होना चाहिए था लेकिन नहीं हो पाया है, तो आप क्या करना है कि आप मुझे कमेंट कर देना एक, उसको नेक्स्ट वीडियो में हम कवर कर लेंगे। तो ऐसे ही अपडेट के लिए चैनल को subscribe रखना अगर आप नए हो तो। थोड़ी बहुत वीडियो अगर अच्छी लगती तो लाइक कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में।